कि साहिल अपनी आदाश को वैठा है और उसे बताया गया है कि वो जाकी है तो वेदिका बस खोशिश करिये जो डॉक्टर क्या रेकिमेंड किया हुआ कि यादे ताजा करने की कोशिश करो कि उसको याद तो है पर वो बिकॉज ऑफ उसको चोड़ लगे थी इसलिए सब भूल गया है तो आप कोशिश करते रहे कि अगर कुछ याद आ जाए तो पर इस पॉसिबल कि याद ना भी आए वेदिका है डिसाइड कि वो कोशिश करती ह साहल ने उसे जिसना प्यार दिया है वो उसको वापस रिटर्न करने का ये मौका है जैसे चाहल सब करता आ था साहल ने तो बहुत कुछ लिया है बट पुरा घर सजाना और फूलों कि बारिश्च करना और पोटोस तो इतने साहल ने पहले भी किय हुए ये सारी चीज़िश वो साहिल ने की है, वो सारी बेदिका करने की कोशिश करें. वो इसको पहचारने से भी इनकार करता है, उसको है कहीं सॉफ्ट कॉर्णर बेदिका के लिए पर वो अभी बूमी से एंगेश्मेंट कर रहा है, सुन वो शादी कर लेगा, उसको डिफरन रास्ते पर लेके जा रहा है, उसकी जो मा जो है नी बट सिल जो बोल रही है कि वो इसकी मा और वो बिचारा लॉस्ट है, उसको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या सच है क्या जूत है, तो सिच्वेशन को लेके अपकॉस वेडिका तो पर खिशनर होई गेए का रहा है कि आपूस बटrainगी सिलेशना वेडिका है कि युक्या है कि अधिकर नहीं सिलेशना रहा है युद्स ऱ्त वेडिका हो ट्रमांतिकशक मैं थेसरो है नहीं शलता नहीं कि वेडिका को समेंесс अपकोस होगा क्योंकि ये सारी चीजे जो लव जो लिखा हुआ है वो सारी सिच्वेशनल चीजे ही हैं जिससे साहिल ने पहले की हुई थी ये सब अलग अलग चीजे जो वेदिका ने एक सार्थ करने की कोशिश किये ताकि इस तरीके से नहीं तो कोई और जो आगे भी आने वाली है ऐसी चीजे की वेदिका किपस ओन ट्राइंग कि कैसे तो साहिल को पता चल जाए कैसे तो कुछ तो उसको कुछ इंसिडेंट याद आजाए कोई एक इंसिडेंट तो उसके जरीये हम और कुछ उसे याद दिलवा सकेंगें